गाइज मुझे इस भाई का कमेंट आ रहा था कि सर क्या हम अपने खरगोश को बैंगन या बैंगन के ऊपर लगने वाले पत्ते को खिला सकते हैं। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में यही सब कुछ डिटेल्स में देखने और जानने वाले हैं कि खरगोश को brinjal यानी बैंगन खिला सकते हैं या नहीं, और साथ में बैंगन का पत्ता भी खिलाना चाहिए या नहीं, और बैंगन और उसके पत्ते खाने से खरगोश को क्या क्या फायदा होता है, क्या क्या नुकसान, और खरगोश को कब बैंगन खिलाना चाहिए कब नहीं, और कितनी मात्रा में देना चाहिए या फिर नहीं देना चाहिए। तो गाइस सब कुछ इसी वीडियो में क्लियर होने वाला है, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। अगर आप एक पेट Rabbit लवर हैं और अपने प्यारे बेबी बनी से प्यार करते हैं तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं Rabbit से रिलेटेड वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां Rabbit से रिलेटेड कुछ न कुछ नया और जेन्युइन देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइज बैंगन एक ऐसी सब्जी है जिसे खाने से जितना फायदा होता है इसका उतना नुकसान भी होता है। इसमें कई साइड इफेक्ट भी हैं। और गाइज अगर आप इसे Rabbit को देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, बट बहुत ही लिटिल अमाउंट में, क्योंकि इसे खाने से खरगोश को काफ़ी सारा नुकसान भी होता है। गाइज अगर आप इसे खरगोश को खाने के लिए एक आध टुकड़ा देते हैं तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप ज़्यादा देंगे तो खरगोश को गैस की प्रॉब्लम हो सकती है और उसका पोटी भी बार बार पतला होता रहेगा। और अगर आप गर्मी में अपने Rabbit को बैंगन खिलाते हैं तब उसके बीज की वजह से खरगोश को काफ़ी दिक्कत हो सकता है, क्योंकि गाइस बैंगन का बीज काफ़ी गर्म होता है और आपको कभी भी चाहे ठंडी का मौसम हो या फिर गर्मी का, प्रेग्नेंट खरगोश को बैंगन बिल्कुल भी नहीं खिलाना चाहिए। और ठंडी में आप अदर खरगोश को लिटिल अमाउंट में बैंगन देते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे गाइज Rabbit बैंगन खाना बहुत कम ही पसंद करते हैं। और गाइज रही बात baigan ke patte rabbit को खिलाने की, तो अगर आपका Rabbit बैंगन का पत्ता खाता है या खाना पसंद करता है तब आप उसे दे सकते हैं, बट आपको हमेशा अपने हाथ से उसे पत्ते तोड़कर ही देना है, क्योंकि बैंगन के पौधे में कांटा भी होता है। आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखना है कि अगर कांटे वाला बैंगन का पौधा है तब आप उसे अपने हाथ से ही तोड़ कर दें। और किसी किसी पत्ते में भी ऊपर की साइड में छोटे छोटे कांटे होते हैं, जिसे खाने से आपके खरगोश के मुंह के अंदर चुभने का भी खतरा होता है। इसलिए गाइज आप जब भी बैंगन का पत्ता अपने Rabbit को देने वाले हों तब सबसे पहले आप baigan ke patte के ऊपर कहीं कांटे वगैरह तो नहीं है एक बार चेक कर ले, फिर आप अपने Rabbit को baigan ke patte को खाने के लिए दें। और गाइज Rabbit baigan ke patte भी बहुत कम ही खाना पसंद करते हैं, क्योंकि गाइज ये सब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे यहाँ खुद ही बैंगन के काफी सारे प्लांट्स लगे हुए हैं, पर मेरा एक भी खरगोश बैंगन का पत्ता खाना जरा भी पसंद नहीं करता है। हाँ बैंगन एक दो Rabbit खाते हैं, पर सारे Rabbit नहीं खाते हैं। और जैसा कि गाइज आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि।
इस बैगन के पौधे में छोटे छोटे कांटे आपको नजर आ रहे होंगे और आपको अपने प्यारे बेबी बनी को इन कांटों को हमेशा ध्यान में रखकर ही बैगन और उसके पत्ते खिलाना है। तो गाइज कहने का मतलब है कि बैगन आप खिला भी सकते हैं और नहीं भी। अगर खिलाते हैं तो एक आध टुकड़ा ही खिलाइए बस, बहुत ज़्यादा नहीं। और गाइस कमज़ोर Rabbit को तो बैगन कभी भी भूल कर भी नहीं खिलाना चाहिए, क्योंकि ये ब्लड बढ़ाने के बजाय कम कर सकता है। और गाइस वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखें, हमारे चैनल से जुड़े रहें। और गाइस Rabbit से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर कमेंट करें। हमारे इंस्टाग्राम का लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम आपको वहां डिटेल से आपके पूछे गए सवालों के जवाब दे देंगे। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।